एनडीए कार्यकर्ता सह मकर संक्रांति Milan samaroh का जो आज कार्यक्रम युवा मोर्चा बेगुसराय के द्वारा किया गया और धर्मेंद्र भारती जी, जयशंकर भारती जी और तमाम युवाओं के द्वारा जो ये कार्यक्रम किया गया, बहुत ही बेहतरीन भव्य तरीके से मनाया जा रहा है। तो आइए मिलते हैं माननीय विधान पार्षद रजनीश जी से इस कार्यक्रम की खूबसूरती जानने के लिए। सर, जिस तरह से छठ आस्था का महापर्व है और दही चूड़ा अगर कहें तो सामाजिक समरसता का महापर्व है, तो इस पर क्या कहेंगे?
ठीक आपने कहा कि मकर संक्रांति जो नया कैलेंडर वर्ष है उसके शुरू होते ही उसी महीने में आता है और हिंदू सनातन धर्म में इस नए कैलेंडर वर्ष का पहला पर्व जो है वह मकर संक्रांति का है और इसमें किसानों के द्वारा जो उत्पादित जो भी चीज़ है उसी को मिला करके खाया जाता है। यहाँ मकर संक्रांति कहते हैं, कई जगह उसको पोंगल कहते हैं। ये पूरे देश में मनाया जाता है। और पशुपालक किसान की यह धरती है बेगुसराय। यहाँ की दही पूरे देश में जाता है। यहाँ का दूध और उससे जो प्रोडक्ट है तो वह दूध और उससे बना हुआ दही और यहाँ के किसानों के खेत का धान से बना हुआ चूड़ा, इसको इस आ, अवसर पर खाने का और सब अमीर गरीब जो भी हो, तो यह सच में एक समरसता का पर्व है, एक नया शुरुआत का पर्व है, एक नए संकल्पों का पर्व है। नए वर्ष में हम संकल्प लेते हैं अपनी कमियों को, अपनी खामियों को छोड़ करके और हम तरक्की की ओर बढ़ें। और ख़ास करके यह 2021 बहुत ही महत्वपूर्ण इसलिए है तरक्की के लिए, नई ऊर्जा के लिए, नए संकल्पों के लिए, क्योंकि 2020 में हम सब ने बहुत कुछ खोया है कोरोना के कारण, कोरोना महामारी के कारण। लेकिन 2021 के प्रारंभ में ही हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अथक प्रयास से, उनकी दृढ़ इच्छा शक्ति के कारण और हमारे देश के महान वैज्ञानिकों के उस प्रयास से आज कोरोना पर नियंत्रण करने के लिए कोरोना रोधी टीका बन गया है और कल परसों 16 जनवरी से उसका प्रारंभ भी पूरे देश में हुआ है। यह एक ऐतिहासिक क्षण है, एक ऐतिहासिक दिन 16 जनवरी को था, जब जहां पूरे जो विदेशी, जो बड़े बड़े देश हैं, जो विकसित देश हैं, वह भी इस बात यहाँ तक नहीं पहुँच पाए, लेकिन हमने उस कोरोना रोधी टीका बना करके और अपने स्वास्थ्य कर्मियों को दिया है। देश की जनता के लिए भी बहुत जल्द उपलब्ध होगा। तो यह बहुत ही ऐतिहासिक दिन है और ऐतिहासिक साल होगा 2021। और 2020 में जो नुकसान हुआ है, जो हमने खोया है, उसको हम 2021 में उसकी भरपाई करेंगे। पूरा देश हमारा फिर खड़ा होगा। यह संकल्पों के साथ हम मकर संक्रांति का यह पर्व मना रहे हैं।
सर, इस बार पंचायत चुनाव में भी खिचड़ी पकने वाली है, तो इस पर क्या कहेंगे? और आपका भी चुनाव है इस बार।
नहीं, पंचायत चुनाव में खिचड़ी पकने वाली है यह मैंने समझ रहा हूँ, लेकिन आप यह समझिए कि पंचायत चुनाव भी बहुत महत्वपूर्ण है। केंद्र से जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री, केंद्र की सरकार जो राशि भेजती है, बिहार की सरकार जो राशि भेजती है, वह पैसा गांव, गरीब, किसान, नौजवान और गांव कस्बे के विकास के लिए गांव में आता है। हमारे प्रधानमंत्री भी कहते हैं और गांधी जी ने भी कहा कि जब तक गांव का विकास नहीं होगा तब तक देश का विकास संभव नहीं होगा। और इसीलिए गांव में भी हम, जैसे केंद्र में हमने सरकार बनाई मोदी जी के नेतृत्व में 2019 में, 2000 अभी 20 में हमने नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में बिहार में सरकार बनाई है। ऐसे ही आवश्यकता इस बात की है कि गांव का विकास करने के लिए आप गांव में भी पंचायत सरकार बनाने में जनता के हर जनमानस से मैंने अपील किया है कि आप तमाम तरह के बाद से ऊपर उठ करके आप अच्छे लोगों का चयन पंचायत चुनाव में करें, ताकि पंचायत सरकार का भी जो चुनाव बने, जो बन गठन हो पंचायत के अंतर्गत, अच्छे मुखिया जीत करके आए, अच्छे जिला परिषद सदस्य जीत करके आए, अच्छे पंचायत समिति और अच्छे वार्ड सदस्य जीत के आए, जो कर्मठता के साथ काम कर सके, सरकार की योजनाओं को धरती पर लागू करने में सक्षम हो सके।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। सर, मकर Milan samaroh जो युवा मोर्चा ने मनाया है, तो किस तरह से उनको शुभकामनाएं देना चाहेंगे?
बहुत ही शानदार, जानदार, दमदार, धारदार और असरदार ये कार्यक्रम है मकर मिलन का। और इसी बहाने हम लोग एकजुट होकर मिलते हैं, जुलते हैं और एक नई शुरुआत होती है। और ये एक संदेश भारतीय जनता पार्टी की युवा मोर्चा ने दिया है ताकि जो सामाजिक समरसता है, भाईचारा है, उसका प्रतीक है और लगातार ये निरंतरता बनी रहे, यही शुभकामना है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। आज पूरे कार्यक्रम का जो आयोजन हुआ वो धर्मेंद्र भारती, जयशंकर भारती और युवा मोर्चा के द्वारा आयोजन किया गया। सर, इस तरह के आयोजन करके समाज में क्या संदेश देना चाहते हैं?
सबसे पहले मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप भी इस अवसर पे शामिल हुए। और मैं इस माध्यम से ये संदेश देना चाहता हूं कि कि इस समाज में कोई छोटा या कोई बड़ा नहीं है और न ही कोई पार्टी से रिलेटेड यहाँ पे है कि सब पार्टी के ही लोग रहेंगे। यहाँ पूरे समाज में एकजुटता के लिए और समरसता के लिए ये भोज दिया गया है, जो कि सब जितने भी यहाँ पे है, यहाँ के जो जनता है, चाहे वो किसी भी जाति के हो, सब एक हैं और एक मत से सभी धर्मेंद्र भारती के पक्ष में हैं। और मूल रूप से धर्मेंद्र भारती जी को मुखिया बनाने का इस बार का मेन लक्ष्य रखा गया है और इस बार हम सब जरूर बना के रहेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साथ रामशंकर पासवान जी हैं। सर, इस तरह का जो आज आयोजन हुआ बखरी में, तो क्या कहना चाहेंगे आम लोगों को जो यहाँ की जनता है, किस तरह का संदेश देना चाहेंगे?
यहाँ की जनता के लिए यह संदेश है कि प्रत्येक साल की भांति पाँच साल से लगातार इस तरह की कार्यक्रम होती है, जिसमें सभी लोग औरत मर्द सब एक साथ हो, हो लेते हैं, एक साथ बैठते हैं, एक साथ हम लोग दही चूड़ा खाते हैं। इससे लगता है कि भाई हम लोग वास्तविक रूप में एक हैं।
सर, जो आज धर्मेंद्र भारती जी का जो आयोजन था, क्या शुभकामना देना चाहेंगे?
मैं धर्मेंद्र जी को खास करके धन्यवाद देता हूँ, बधाई देता हूँ, स्वागत खैर मकदम करता हूँ कि इस तरह के काम बराबर करते हैं। अगर पूरे विधानसभा का अगर हर एक पंचायत में इस तरह के कार्यक्रम हो तो और अच्छा लगेगा।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। आज सामाजिक समरसता का जो पूरा आयोजन किया गया था वो धर्मेंद्र भारती जी के द्वारा किया गया और पूरा आयोजन विष्णुपुर पंचायत में हुआ। सर, किस तरह से धन्यवाद ज्ञापन करना चाहेंगे जो भी लोग इसमें शामिल हुए?
देखिए, ये कार्यक्रम हम नहीं किए, मैं एक माध्यम हूँ, करने वाला यहाँ के तमाम जनमानस है। इस विष्णुपुर पंचायत के आम लोग का सहभागी से यह कार्यक्रम विगत में पाँच साल से करते आऊँ और आगे भी आशापूर्वक मैं करूँगा। और यह कार्यक्रम हम नहीं करते, मेरे सहयोगी जयशंकर भारती जी हैं, सुबोध जी हैं, सचिदानंद महतो जी हैं, ऐसे तमाम लोग जो मेरे राजनीतिक करियर में गांव से लेके सामाजिक स्तर से लेके जिला तक एक पहचान दिलाने में अहम भूमिका निभाए हैं, उन सबों को मैं धन्यवाद देता हूं। और साथ साथ जितने भी उपस्थित यहाँ पे हमारे पंचायत के आम लोग आए हैं उन सभी को धन्यवाद देता हूं। और साथ साथ मैं अपने सभी नेताओं को धन्यवाद देता हूं। जो आप लोग इसी तरह आएँ तो मैं लगातार कई वर्ष तक कार्यक्रम करते रहूँगा।
बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सामाजिक समरसता का एक प्रतीक मकर संक्रांति आज मकर Milan samaroh जो आयोजन किया गया, कहीं ना कहीं धर्मेंद्र भारती जी और ये पूरा गांव देवपुरा गांव है और विष्णुपुर पंचायत है, तो कहीं ना कहीं इस गांव के लिए एक नई आयाम थी, तमाम लोगों को जोड़ने का एक प्रतीक था, जिससे कि सामाजिक समरसता का माहौल हो, विकास हो और समाज के जो लोग हैं उनके लिए एक नया आयाम जुड़ सके। मैं कवि नीलेश, कैमरामैन शिवम शिकारपुरी के साथ।